वेलकम बेक टो आज चैनल गाईज दपजल सॉल्वर तो आज हम जो पजल सॉल्व करने वाले हैं उसका नाम है हमबर्गर मैग फ्राइज एंड सॉफ ड्रिंग पजल इस पजल में आप देख सकते हैं मैं डॉनल्स हमसे पूछ रहे हैं और इस पजल करते हैं और इस पजल करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं पहली कुईजन में आप देख सकते हैं हमारे पास तीन सॉफ ड्रिंग्स हैं जिसकी टोटल वैल्यू है 30 तो अगर हम एक सॉफ ड्रिंग की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो वो आजाएगी 10 तो हमारे पास एक सॉफ ड्रिंग की वैल्यू 10 आ जाती है और उसकी वैल्यू हम आगे वाली इक्वेशन में डालेंगे ताकि हम दूसरे आइटम की वैल्यू को फाइंड आउट कर सेगें तो चलिए फ्रेंट इक्वेशन पर जंप करते हैं इक जिसमें हमारे पास एक सॉफ ड्रिंग और दो हैंबर्गर जिनकी टोटल वैल्यू हमारे पास 20 एक soft drink की value हमको पता है 10 है जो कि हमने आप उठ कर दिया है और इसका addition हो रहा है हमारे दो hamburger के साथ तो जब एक hamburger की value को हम find out करेंगे तो यह 10 चला जाएगा right side में तो 20-10 is 10 और अगर एक hamburger की value निकालेंगे तो 2 से हम divide कर देंगे तो यह answer आजाएगा एक hamburger का 10 divided by 2 is 5 तो अभी तक हमारे पास एक cold drink की value है 10 और एक hamburger की value है 5 तो चलिए जम करते हैं अपनी next equation नेक्स्ट equation में आप देख सकते हैं हमारे पास एक burger है और दो pack of mac fries है तो हमें पता है एक burger की value है हमारी 5 जो कि हमने यहाँ put कर दी है और हमारे पास दो pack of fries है जो कि हमने इस तरीके से लिए और इसकी total value है 9 तो जब इसको solve करेंगे pack of fries के लिए तो 9-5 is 4 और एक pack दो pack of fries की value आजाएगी divided by 2 तो 4 divided by 2 is 2 तो अगर 2 mac fries की value 2 है तो एक mac fry की value हो जाएगी 1 तो चलिए friends अपनी final equation solve करते हैं final equation में हमारे पास एक burger है एक mac fries है और इसका multiplication हो रहा है एक soft drink के साथ तो हमको एक item की value पता है soft drink की 10 है hamburger की 5 है और एक mac fry की value है 1 उसको हम put करते हैं और अपना final answer निकाल लेते हैं mac burger की value है 5 cold drink की value 10 और mac fry की value हमने यह 1 put कर दिया तो according to the board mass rule हमारा multiplication sign सबसे पहले solve होगा तो 1 into 10 is 10 इसका addition हमारा 5 के साथ हो रहा है तो हमारा final answer आजाएगा friends 15 15 और यह puzzle भी हमारा हो जाता है sold thank you so much guys thank you for being with us अगर आपको यह video पसंद आता है और हमने जो mcdonald's को उनकी puzzle solve करने में help कर रहे हैं वह पसंद आती है तो इस video को like कीजिए अपने friends और family group के साथ इसको share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए इसे ही मसेदार puzzles के लिए thank you so much guys bye bye अपने लिए